10.3 आफ्रीका का उपनिवेशी करण हमने अमेरिका में आफ्रीकी दासों को बसाये जाने के बारे में पहले पढ़ा है यूरोपिय देशों द्वारा आफ्रीका के उपनिवेशी करण की शुरुवात 19-वी सदी के मध्य में हुई सन 1878 तक आफ्रीका की केवल 10 प्रतिशत जमीन पर यूरोपिय देशों का कबजा था लेकिन महें 36 वार्षों में सन 1914 तक लगभग सारा महादुवेशी किसी ना किसी यूरोपिय देश का उपनिवेश बन गया 10.3.1 दास वैपार 19-वी सदी के मध्य तक आफ्रीका में जादा तर हिस्से कबिलाई समूह से आबाद थे जीवन्यापन के मुख्य साधन, पशुपालन, क्रिशी, जंगल से इकठे किये गए कंद मूल एवं शिकार होते थे मध्यकाल में भारत, पश्चिमेशिया और यूरोप में भी आफ्रीकी महादुइब दासों की आपूर्ती के मुखिस्त्रोथ के रूप में जाना जाता था कबिलाई समूह के आपसी जगडे में जो लोग युद्धबंदी के रूप में पकड़े जाते थे उनको दास के रूप में बेच दिया जाता था सन पंद्रासों के बाद उत्तरी और दक्षिणी अमेरिका में खेती करने के लिए जैसे जैसे मजदूरों की जरूरत पड़ी वैसे वैसे अफ्रीका महादुइब से दासों का वैपार भी बढ़ता चला गया कई उरोपिय देश इस अती लाबदायक मानव वैपार में लग गये और करोडों आफ्रीकियों को बेच कर खुब मुनाफ़ा कमाया 450 साल से अधिक चले इस वैपार को सर 1800 और सर 1900 के बीच धीरे धीरे बंद किया गया मज़ेदार बात यह है कि यूरोपिय देश यह कहने लगे कि आफ्रीका में दास वैपार को खत्म करने के लिए उन्हें आफ्रीका पर अपना राज बनाने की जरूरत है उनमें अभोर लग गई कि कौन आफ्रीका में सबसे अधिक जमीन पर कबज़ा कर पाता है 10.3.2 ओद्योगिक क्रांती सामराज जवादी होड और आफ्रीका ब्रिटेन जैसे प्रारंबिक ओद्योगिक देश ने अपने उद्योगों के लिए कच्चे माल एवं बजार की तलाश में दुनिया के बड़े हिस्से पर खासकर एशियाई देशों पर कबज़ा कर लिया था जर्मनी, फ्रांस और इटली में ओद्योगिक क्रांती लगभक 100 साल बाद हुई इन नौ और द्योगिक देशों के लिए आफ्रीका ही एक ऐसा छेत्र था जिस पर कबज़ा करने की संभावना थी वर्चस्ववादी विचार धाराये यूरोप में इस समय कुछ ऐसे विचार लोगप्रिय हो रहे थे जो यूरोपिय देशों को ज्यादा से ज्यादा उपनिवेश बनाने के लिए प्रेरित कर रहे थे उपनिवेश बनाना राष्टी शक्ती का पर्याय समझा जाता था और उपनिवेश के प्रसार के लिए काम करना राष्ट रुपेम की अभिवेक्ति मानी जाती थी यूरोप में बहुत से लोगों का मानना था कि विश्व में मनुश्यों के कई नसले होती है और यूरोपी नसले बांकी दुनिया के नसलों से बहतर है यह मानना कि मनुश्यों के नसले होती है और एक नसल को दूसरी नसले से बहतर मानना नसलवाद कहा जाता है नसलवादी यह भी मानते थे कि श्रेश्ट नसले के लोगों का कमजोर नसलों पर राज करना या उनका शोशन करना जरूरी और स्वाभाविक है आफ्रीका के दक्षणी लाको में जैसे दक्षणी आफ्रीका जिमबाववे आदे में कई उरोपी लोग जाकर बसे यहां तक कि भारत से भी बहुत से लोग वहां जाकर बसे वे सब अपने आपको स्थानी अश्वेत लोगों से स्रेश्ट समझते थे और उन्हें कई विशेश अधिकार प्राप्त थे वे यह प्रयास करते थे कि विबिन्नमूल के लोगों का आपस में मेल मिलाप ना हो और नसल आधारित विशेश अधिकार बने रहें इससे रंग भेत की नीती बनी जो सन 1994 तक चली अपनिवेशक काल में एक और विचार गोरे लोगों का बोजा बहुत लोग प्रिय हुआ था इस विचार के अनुसार दूसरे महादेब के लोग पिछड़े हुए हैं इसलिए यूरोप के लोगों का नैतिक दाइत्व है कि उन लोगों को सब भे बनाया जाए इस विचार के अनुसार यूरोपिय देशों का यह करतव है कि वे शेश संसार के देशों को ज्ञान और धर्म के मुद्दों पर पत्प्रदर्शित करें इस विचार से उत्साहित होकर बहुत से लोग आफरीका में इसाई धर्म या फिर आधुनिक विज्ञान वत्तार्किक सोच के प्रचार प्रिसार के लिए भी गए फ्रांस जैसे कई उरोपी देश अपने उपनिवेशों में आफरीकी लोगों का ऐसा एक समू तयार करना चाहते थे जो उरोपी भाष्या, संस्कृति, धर्म और विचारों को अपना ले और उपनिवेशिक शाशन की मदद करें इस उद्धेश इसे उफरीका में कई उरोपी विश्वित द्याला और सिक्षन संस्थान खोले गए बर्लिन कॉन्फरेंस और उफरीका का बटवारा सन 1884 से 1885 तक सन 1850 के बाद यूरोप के नौ अध्योगिक्रित देशों ने आफरीका में आकरामक तरीके से काम करना शुरू किया जल्दी ही यूरोप के कई देश आफरीका के अलग-अलग हिस्सों पर कबजा करने में सफल रहे लेकिन इससे यह आशंका होने लगी कि यूरोप के देश आपस में ही न लड़ने लगे आपसी उद्ध के खत्रे को टालने के लिए यूरोप के देशों ने आफरीका को आपस में बाटने का फैसला किया जर्मनी की राजधानी बर्लिन में एक सम्मेलन आयोजित किया गया जिसमें यूरोप के कुल 14 देशों ने भाग लिया सम्मेलन की सबसे मज़दार बात यहा थी कि इस सम्मेलन में आफरीका के लोगों का प्रतिनिद्ध करने के लिए किसी आफरीकी को नहीं बुलाया गया सम्मेलन में सबसे महत्वपूर्ण निर्णय यह लिया गया कि आफरीका के किसी भी हिस्से पर कोई भी यूरोपिय देश बाकी देशों को बता कर कबज़क कर सकता है इस तरह से मात्र 30 सालों में ही पूरा अफरीका किसी ना किसी यूरोपिय देश के प्रभाव छेत्र में आ गया हर एक यूरोपिय देश उस भाग का अपने फायदे के लिए जादा से जादा दोहन करना चाहता था